हेलो दोस्तों, मल्टी एग्रीकल्चर चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं बोड़ा की खेती के बारे में और मटर दोनों मतलब मल्टी खेती है जो आप देख सकते हैं पूरे खेत में लगा हुआ है। बोड़ा जो लाइनिंग से आपको दिख रहा होगा वो बोड़ा है और जो इधर है वो मटर है, छोटी वाली मटर है जो जल्दी से एक पानी पाने के बाद तुरंत फल दे देगी दोस्तों। उसके बाद तोड़ के हटा दिया जाएगा, फिर बोड़े पे वर्क किया जाएगा। कहने का मतलब जो मेन खेती है वो बोड़ा है, जो मेन खेती है वो बोड़ा है, उसी पे हमको वर्क करना है दोस्तों। तो जैसा कि आप देख रहे हैं पूरे खेत में, पूरे खेत में ये बोड़ा लगा हुआ, पूरे खेत में सिर्फ बोड़ा ही बोड़ा है। इसमें मटर भी लगाया गया है, छोटी वाली मटर इसलिए लगा दिया गया है दोस्तों, बोड़ा के जो बढ़ते बढ़ते मटर काफ़ी अच्छे से तैयार हो जाएगा, मटर काफ़ी अच्छे से तैयार हो जाएगा और आप उसको निकाल के मार्केट में अच्छा रेट ले सकते हैं दोस्तों। तो आप ये देख रहे हैं कि जो पूरा लाइनिंग से जो लगा हुआ है वो बोड़ा है और बीच में जो है वो मटर है। तो छोटी वाली मटर है जो एक बार फरने के बाद उसको तोड़ के हटा दिया जाता है, तोड़ के हटा दिया जाएगा। फिर मेन जो मेन खेती जो है वो बोड़ा है, उसी पे हमको फोकस करना है। उस पर फोकस इसलिए करेंगे क्योंकि वो बहुत कॉस्टली खेती है, वो बहुत इंपॉर्टेंट खेती है। जो मेरा मेन उद्देश्य बोड़ा की खेती है, मेन उद्देश्य जो है वो बोड़ा की खेती है दोस्तों। बोड़ा की खेती में लाभ बहुत अच्छा है दोस्तों। वो अस्सी रुपये नब्बे रुपये जिस हिसाब से इस सीज़न में लगाया गया है, तो अगर ये समय से अपने फर गया तो अस्सी से नब्बे रुपये प्रति किग्रा के हिसाब से ये बिकता है दोस्तों। और इतने पंद्रह बीस के खेत में है तो ये मान के चलिए आप पंद्रह बीस के खेत में मान के चलिए कि आपको पाँच से छः कुंटल वीकली निकलेगा दोस्तों, पाँच से छः कुंटल वीकली निकलेगा अगर आपका साथ दे दिया गया, साथ अगर दे दिया फसल तो। दोस्तों देख रहे हैं कि पौधा जो बोड़ा का है वो काफ़ी स्वस्थ है, काफ़ी अच्छा है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आगे चल के जो फसल होगा वो भी अच्छा होगा। जो मंटर है दोस्तों वो भी देख रहे हैं, वो भी काफ़ी स्वस्थ है और सही है। तो अभी तक जो दोनों खेती है वो बहुत ही सही है, बहुत ही सुंदर है दोस्तों। तो सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों, जो यहाँ जो जो मिट्टी है वो बहुत मल्टी पर्पज के उद्देश्य से मिट्टी है, जो किसी भी फसल को आप आसानी से यहाँ उगा सकते हैं। एक अच्छी नमी यहाँ प्रॉपर बना के रखता है दोस्तों। तो मिट्टी की खासियत यह है कि जब मिट्टी आपका जो नमी बना के रखेगा तो आप किसी प्रकार के फसल को आसानी से उगा सकते हैं, किसी भी प्रकार के फसल को आसानी से उगा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैं ये दिखाने वाला हूँ कि जो लाइनिंग से लगाया गया है बोड़ा वो कितना स्वस्थ है, कितना सही है, ये भी मायने रखता है। अगर पौधा आपका स्वस्थ है तो आप कहीं ना कहीं अच्छे खे किसान के नामों से जाने जाते हैं। और ये देखते हैं कि आप मटर भी यहीं साथ में है तो मटर भी बहुत अच्छा है दोस्तों। तो हम मटर में भी दो से तीन लाख रुपए आसानी से कमा सकते हैं दोस्तों। मटर में भी दो से तीन लाख आसानी से कमा सकते हैं। कच्चा सौदा है, बहुत ही अच्छा सौदा है। तो आप ये देख रहे होंगे जो लाइनिंग से दिख रहा है वो मेरा बोड़ा है, बोड़ा लगाया गया है। तो थोड़ा मेहनत करना पड़ता है, इसमें लकड़ी सीख करना पड़ता है, एक टेंट कैंची नुमा बनाना पड़ता है दोस्तों। कैंची नुमा बनाने के बाद ही ये फर देगा, ऊपर ऊपर जब जाएगा इसकी भराई होगी, निराई गुड़ाई होगी दोस्तों, तो ये फल आसानी से और अच्छा फल देगा दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, इसमें थोड़ा सा माहो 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 जिसको बोलते हैं माहो का प्रकोप हो गया है दोस्तों। तो ये ठंडी में माहो का ज़्यादा प्रकोप होता है। ये फफूंदी नाशक कीट होते हैं जो इनको ये कीटनाशक और डायथेनियम 45 का उपयोग करने से ये पूरी तरह से नष्ट हो जाते हैं, पूरी तरह से नष्ट हो जाते हैं। तो जो अब ये समय है जो पौधों को बारीकी से जांच करने का, पौधों को बारीकी से जांच करने का कि पौधे में क्या कमी है, कोई दिक्कत हो, परेशानी हो, पर पौधे को देखना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। तो ऐसे कंडीशन, क्योंकि जो हम महंगा इतना सिर्फ आठ हज़ार का बीज लगा है दोस्तों, जो बोरे की बीज है आठ हज़ार का सिर्फ बीज परचेज परचेज किया गया है। तो आप समझ सकते हैं कि कितने बड़े पैमाने पे इस समय खेती किया जा रहा है दोस्तों यहाँ पे। और ये मल्टी खेती, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मटर भी कितना स्वस्थ है, मटर भी आप देख रहे होंगे बिल्कुल स्वस्थ है और साफ़ है दोस्तों। तो उम्मीद करते होंगे कि वीडियो दोस्तों आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों please like and subscribe my channel. अभी तक कोई वीडियो मित्रों वायरल नहीं हुआ है। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग का सहयोग और प्यार रहेगा तो हमारा वीडियो ज़रूर चलेगा। और उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे रहें और अच्छे से स्वस्थ रहें दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।